जय हिंद दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Khaki Talk में। मैं हूं आपका दोस्त, आपका भाई अनुज सिंह, लेकर आया हूं आपके लिए एक और इन्फॉर्मेटिव वीडियो। तो आज की इस वीडियो में मैं बात करूंगा कास्ट सर्टिफिकेट की। चाहे आप obc हो, चाहे आप ईडब्ल्यूएस में हो, चाहे आप एससी एसटी कैटेगरी में हो, किसी भी कैटेगरी का जो बच्चा है उसके लिए अगर आप सेंट्रल लेवल की वैकेंसी का कोई भी फॉर्म डाल रहे हैं तो आपको सेंट्रल लेवल के प्रारूप का कास्ट सर्टिफिकेट चाहिए ही चाहिए। अगर आपके पास स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट है तो आप सेंट्रल लेवल की जो वैकेंसी उसका फॉर्म डालेंगे तो आपकी पात्रता खत्म कर दी जाएगी। पात्रता से मतलब ये है कि आपको उस कैटेगरी से निकालकर जनरल कैटेगरी में डाल दिया जाएगा। वहीं जब स्टेट लेवल की कोई वैकेंसी आती है तो वहाँ जो आपका स्टेट लेवल का सर्टिफिकेट है वो चल जाता है। ऐसे में बहुत सारे बच्चे कमेंट कर रहे थे और लगातार उनके सवाल आ रहे थे कि सर एक कास्ट सर्टिफिकेट पर कंप्लीट वीडियो बना दीजिए कि कैसे हम अपना सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बनाएंगे। ठीक है, तो आपकी डिमांड पर, क्योंकि मैंने देखा बहुत सारे बच्चे इस पर सवाल कर रहे, बहुत से परेशान भी हैं बच्चे, तो आपकी सहूलियत के लिए मैं एक पूरा प्रोसेस लेकर आया हूं कि स्टेप बाय स्टेप कैसे आपको कास्ट सर्टिफिकेट बनाना है। देखिए, आप किसी भी कैटेगरी में आते हो, फिर वो चाहे आप obc में हो, ईडब्ल्यूएस में हो, sc st में हो, इन सब का प्रारूप अलग-अलग होता है। ठीक है, रेलवे ने भी इनका प्रारूप अलग-अलग दे दिया है, एससी का अलग दिया है, एसटी का अलग दिया है, obc का अलग दिया है, ईडब्ल्यूएस का अलग दिया है। ठीक है, तो आज हम बताते हैं कि कैसे आपको बनाना है और मात्र दो से तीन दिन, जी हाँ तीन दिन में ये कास्ट सर्टिफिकेट बन के आपके हाथ में आएगा। इसकी भी गारंटी मैं लेने वाला हूँ। ठीक, तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरुआत करते हैं और जानते हैं इसका प्रोसेस के, क्योंकि एक एक मिनट इस समय आपका कीमती है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो जाति प्रमाण पत्र है इसके लिए हमको रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट्स क्या-क्या है। सबसे पहले जो हमारे पास डॉक्यूमेंट्स होना चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट बनाने के लिए सेंट्रल का, उसमें आपका होना चाहिए Aadhaar card. Aadhaar card must है आपका। ठीक, फिर आपके पास होनी चाहिए दो कलर फोटो, कलर फोटो रंगीन वाली। स्टेट का कास्ट सर्टिफिकेट, जो आपका स्टेट लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बना ही होगा, फिर आप किसी भी कैटेगरी में आते हो आपका कास्ट सर्टिफिकेट स्टेट का बना होगा। फिर आपको चाहिए कास्ट सर्टिफिकेट का एक फॉर्म। फॉर्म आपको कहाँ से मिलेगा? फॉर्म के लिए मैं जो रेलवे का इस समय सबसे ज़्यादा चर्चित वैकेंसी रेलवे की है, तो रेलवे ने जो प्रारूप दिया है उस प्रारूप को मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा, obc, SC, EWS, ST सभी के लिए। आप वहां से उस प्रारूप को डाउनलोड करेंगे, जो ये प्रारूप मैं बता रहा हूँ, फॉर्म, सर्टिफिकेट फॉर्म, इसको आप ले लीजिएगा और वहाँ अपनी सारी जानकारी भर दीजिएगा। अच्छा, अब जो ये कास्ट सर्टिफिकेट आपका होगा जो स्टेट का बना वो अपडेटेड होना चाहिए, यानी कि छः महीने के अंदर का होना चाहिए या एक साल का भी चल जाएगा।
फिर आपको एक एप्लीकेशन लिखना है। अब एप्लीकेशन में आप क्या लिखेंगे, क्योंकि इतने सब जब डॉक्यूमेंट्स आपके पास हो जाएंगे तभी आप जाएंगे कास्ट सर्टिफिकेट सेंट्रल का अप्लाई करने के लिए। एप्लीकेशन में क्या लिखना है ये भी मैं आपको बता देता हूँ, लास्ट में बता दूंगा। फिर ये तो हो गया एस सी एस टी के लिए, लेकिन obc और ई डब्ल्यू एस के लिए दो डॉक्यूमेंट्स और भी चाहिए। वो होगा इनकम सर्टिफिकेट और दूसरा है सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म, यानी कि स्वघोषणा पत्र। इनकम सर्टिफिकेट हो गया और स्वघोषणा पत्र अतिरिक्त में लगेगा। अब स्वघोषणा पत्र का भी जो फॉर्मेट है वो भी पड़ा हुआ है, मैं डाल दूंगा टेलीग्राम पर, और इनकम सर्टिफिकेट का जो प्रारूप है ये भी मैं अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दूंगा। अब हम बात करते हैं कि यहाँ पर हमारा खर्च कितना आएगा। फीस, बहुत से बच्चों के मन में डाउट है सर इसके लिए हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार रुपये लगते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ऑफिशियली अगर इसकी हम खर्च की बात करते हैं तो वो हमारा जीरो। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, एक भी पैसा आपका लगने वाला नहीं है इस सर्टिफिकेट को बनाने के लिए। अन्य ऑफिशियली जब आप जाते हैं कहीं तो बाबू बाबू जो होते हैं उन थोड़ा अपना काम जल्दी कराने के लिए सौ, दो सौ, पचास रुपये उनको दे देते हैं, तो एक दो दिन में थोड़ा जल्दी कर देते हैं, बस ये फ़ायदा है आपका। अब हम बात करते हैं कि ये जो हमारा सर्टिफिकेट है वो जारी कौन करेगा, यानी कि सक्षम प्राधिकारी मेरा कौन होने वाला है। तो बहुत से उसमें दिए गए हैं कि आपके ये होंगे, लेकिन जो मेन जो मैं बता रहा हूँ वो आपके डीएम यानी कि डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हो सकते हैं, आपके एडीएम यानी कि additional district magistrate, S D S D M मतलब कि सब डिविजनल मजिस्ट्रेट और तहसीलदार। इन चारों में से कोई एक भी आपका सर्टिफिकेट जारी कर सकता है। ठीक, मोस्ट इम्पॉर्टेंट इसकी प्रक्रिया क्या है, प्रक्रिया जान लीजिए। आप अपने ये सारे डॉक्यूमेंट्स ले लीजिए और एक एप्लीकेशन ले लीजिए, ठीक है, और इसको ले जाकर आप सीधे तहसील में जमा कर दीजिए। तहसील में जो बाबू है वहाँ जमा कर दीजिए, या अगर आप डीएम लेवल का चाह रहे हैं तो आप डीएम ऑफिस में जमा कर दीजिए। डीएम ऑफिस में आप जमा कर देंगे और आपका दो से तीन दिन में सर्टिफिकेट आपके हाथ में आ जाएगा। जी हाँ, लेकिन जो ये डॉक्यूमेंट्स मैंने बताए हैं ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको अपने पास रखने हैं और दो से तीन दिन में आपका डॉक्यूमेंट्स बन जाएगा ये सारा। अब हम बात करते हैं कि एप्लीकेशन में आपको लिखना क्या है। एप्लीकेशन में आप लिखेंगे, एप्लीकेशन का जो प्रारूप है वो कहीं आपको मिलेगा नहीं। मैंने खुद एक प्रारूप बनाकर अपने टेलीग्राम चैनल पर अपलोड कर दिया है। उसमें केवल आप अपना नाम, अपने फादर का नाम और अपना जो पता है उसको फिल कर देंगे और उसको लगा लीजिए, उसकी प्रिंट आउट आप निकाल लीजिएगा, मैं अपने चैनल पे अपलोड किए दे रहा हूँ। उसमें लिखना क्या होता है कि सेवा में श्रीमान जिलाधिकारी या सक्षम अधिकारी जो भी हो, उसमें आप लिख दीजिएगा जिलाधिकारी। पूरा प्रोफार्मा बना है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सीधे वहीं से अपलोड करिए, केवल नाम, अपना फादर का नाम और पता उसमें अपडेट कर दीजिए, आपका हो जाएगा। बहुत ही सिंपल प्रक्रिया है, इसमें घबराने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा, अब आते हैं कि ये जो फॉर्म है कास्ट सर्टिफिकेट, ये हमें कब लगाना होगा। इसके लिए अगर आप रेलवे का जो फॉर्म भर रहे हैं आरपीएफ का, तो आरपीएफ में जब आप पॉइंट नंबर, इसका जो नोटिफिकेशन उठाएंगे उसमें पॉइंट नंबर 8.4 में साफ-साफ लिखा हुआ है कि आरक्षण का लाभ उठाने के लिए E W S, S C, S T, O B C उम्मीदवारों के दस्तावेज सत्यापन के दौरान आवश्यक प्रमाण पत्र मूल रूप से प्रस्तुत करना चाहिए। ठीक, इसमें तो लिख दिया कि जब आपका डीवी होगा तब आपको प्रस्तुत करना है, लेकिन इसी का जो दूसरा पैरा है 8.7, आप नोटिफिकेशन उठा के देख लीजिएगा, 8.7 में इन्होंने लिख दिया है कि आवेदन जमा करने की अंतिम तिथि के अनुसार समुदाय श्रेणी की स्थिति पर केवल पात्रता के अनुसार आरक्षण से संबंधित लाभों पर विचार किया जाएगा। आप समझ गए? आप एक जगह ये कह रहे हैं कि जब आपका डीवी होगा तब आपका कास्ट सर्टिफिकेट लगेगा, वहीं दूसरी ओर ये कह रहे हैं कि एप्लीकेशन फॉर्म भरने की तिथि से पहले आप इस कैटेगरी में आने चाहिए। अब मैं इस कैटेगरी में आता हूँ, ये कैसे प्रमाणित करेंगे आप? आप ऐसे ही तो प्रमाणित करेंगे कि आपके पास जब कास्ट सर्टिफिकेट होगा तभी तो आप प्रमाणित कर पाएंगे। तो इसके लिए क्या है कि आपको उस तिथि से पहले का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। अब आप समझ गए? तो यहाँ पर कंट्रोवर्सी है, आप रिस्क बिल्कुल मत लीजिए, ठीक है। बहुत से बच्चों ने 15, 16, 17 में फॉर्म डाल दिए, डाल दिए, अच्छी बात है। आपके पास एक महीने का समय है। आप अभी ये तो है नहीं कि जिसने 15, 16 में डाला उसकी सीनियरिटी ज़्यादा हो गई, उसके अगर एक नंबर ज़्यादा आए, एक नंबर अगर कम रहेंगे कट ऑफ में तो उसका सिलेक्शन पहले हो जाए, क्योंकि अरे उन्होंने तो बहुत जल्दी फॉर्म डाल दिया था भाई, उनको वेटेज मिलना चाहिए। ऐसा कुछ नहीं है, सीनियरिटी यहाँ नहीं बन रही है। अगर आप 2 दिन पहले भी फॉर्म डालेंगे तब भी आपका वही उसी में काउंट होगा, और अगर आप 15 को डाल दिए तब भी काउंट होगा। तो आप रिस्क क्यों ले रहे हैं? आपके पास समय है, अभी एक महीने का समय है, 3 दिन में आपका, 3 दिन मैक्सिमम, 3 दिन मैक्सिमम 3 डेज़ में आपका बन के तैयार हो रहा है। तो आप रिस्क क्यों ले रहे हैं? किस बात के लिए आप रिस्क ले रहे हैं, मुझे ये नहीं समझ में आ रहा। और किस बात की जल्दी है आपको? आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स तैयार रख लें, क्योंकि यहाँ साफ साफ लिखा गया 8.8 का सब क्लॉज एच में भी इन्होंने दिया गया कि जो प्रमाण पत्र है वो निर्धारित प्रारूप में होने चाहिए। निर्धारित प्रारूप में ना होने पर आपकी पात्रता खारिज कर दी जाएगी। तो आप नोटिफिकेशन उठा के दीजिए, देखिए सारी बातें उसमें जब साफ साफ लिखी हुई हैं तो आप रिस्क क्यों ले रहे हैं? आपका ड्रीम क्या है? नौकरी पाना। तो आप मौका क्यों दे रहे हैं? आप किसी को कोई मौका, अपने सारे डॉक्यूमेंट, सारे दस्तावेज़ तैयार करके रखिए, इसमें दिक्कत क्या आ रही है? तीन दिन चार दिन का समय लग रहा है, अभी आपके पास महीने भर का समय है, आप बनवा लीजिए अपने सारे डॉक्यूमेंट्स। प्रोसेस मैंने बता ही दिया, कुछ करने की ज़रूरत है ही नहीं इसमें, ठीक है। फिर भी अगर आपके पास कोई क्वेश्चन है, कोई जानकारी है तो कमेंट करके आप बता दीजिएगा। ट्वेंटी फोर इंटू सेवन मैं आपके लिए अवेलेबल रहता हूँ, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं एक और वीडियो के साथ, तब तक आप सभी को जय हिंद, जय भारत।